वालो स्टुडेंट्स, गुड मॉर्निंग, I hope so, आप सभी अच्छे होंगे, तो देखिए, आज की क्लास में हम जो स्टडी करेंगे, वो जोग्रफी है हमारी NCIT की, NCIT सीरीज हमारी चल रही थी जोग्रफी के अंदर, उसका जो क्लास सेवंथ है, उसके जो चेप्टर नमबर अचीर हैं, मॉर्फम, आप को एक तो इसको तो यहां से यहां तक जो स्ट ए सेंटर उनके क्लास में धहीं गहीं है तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास, तो आपके सामने एक डायग्राम है इसमें क्लास सबसे ऊपर की यह वो क्रस्ट कहलाती है फिर उसके नीचे जो औरेंज कलर में देख रही है आपकी इस थेनों स्फियर है ठीक है अब देखेंगे इसमें क्या क्या रहता है फिर आपका मैंटल रहता है यह मैंटल का इलाका ठीक है और फिर और रहती है फिर आपकी इनर को रहती है और आपकी रेडियस कितनी अर्थ किए अप्रोक्षिमेटली 6400 किलोमेटर तो यह तो दिखिए उदर चेंजरी रहते हैं तो अपर देखिए इसमें हम सबसे पहले जो यह सबसे ऊपर की लेयर को चूंशी ये वा लिए न कितनी होती है यह होती है लिए ठाइनो प्ली यह केल अब yg को फिर हिए जो ऑफ्रश्ट की लिए बाहर की सबसे पतली लेयर होती है जिसकी तिकने लगपग अपकी 30 to 50 km की रहती है डेट में 30 to 50 km कैसे लह रहा है अंदर की तरफ जा रहा है ठीक है इस डेफ्थ को हम 30 to 50 km और यह देखिए इस डिफरेंट जगों पर लगालग हो सकती है ना जैसे आपका ओशन है समुद्र है तो ओशन में आपको क्या यह फाइफ टू 30 km की ड अब चरही और यह शृच्टी तो यहां पर पानी है और और सिंदर हो सकता ना कुछ कहराज़ वह्यों Mt अब आथ करते हैं और जो कांटिनेंट मतलब्यूद्द्र होगा अब अपर इससों यह वाइं पर रहते हैं पर जेहां जाओ फार रहते हैं ठीक है जहां पर देश है तो उस जगे पर जो आपका कॉंटिनेंट है कॉंटिनेंट में यह जो डेफ्ट होती है यह 50 to 100 किलोमेटर्स की जाती है ठीक है यहां पर क्या लिखा था 0 to 100 तो इस तरह के से इनका ही डिवीजन हो गया है और हिमालया रेजंशा हैं आपकी जो मौंटेज है मांपें बातक रहे हैं ना तो मौंटेंस व 거지 हैं पर मांजफ पर यह सरफेस लेवल पर आया और फिर आकर विःवलल सब बिलाके लगबक 70-100 km के आसपास की थिकनेस आपकी इसकी रती है यह क्रस्ट की रती जो सबसे ऊपर की लियर आपकी है यह दो लियर जो दिख रही है ना ग्रे गलर की और थोड़ा सब लाइट ग्रे गलर की और यह अर्थ का जो वाल्यूम है आपका पूरे अर्थ को पर छोप टूम में तो उसमें जो है सिर्फ पॉंट फाइफ से 1 परसेंट का अर्थ का मांधते हैं कि और पॉर्य स्फेयर ग्रें इंदर इंज्क्लूड़े अदर रहा है फिर हम बात करते हैं अपने अगले हमारे layer ismosphere , regression एसथिनोस्वेयर एस्थिनोस्वेयर के बारे में बात करते हैं तो की एक ट्रिगक क्या है यह ए přिंग क्या boundary layer है यह देखे boundary layer है between CRUSD ओपर है और उसके नीचे क्या है ? Mental , a metal मेंटल और करस्ट के बीच का जो बादारी लेयर है उसे कहते है एस्थिनो स्फेयर है ठीक है और यह काफी कमसोर होती को यह ज्यादा स्टॉंग नहीं है यह वीक लेयर है वीक लेयर है यह क्रस्ट आपकी स्टॉंग लेयर है बट यह जो एस्थिनो स्फेयर है यह आपकी वीक लेयर है और यह मेंटल के अपर पार्ट मे देखने को आपको मिलती है और यह किसका source है यह main source है main source है आपका magma का जो आपका जॉला मुखी अलावा फटता है तो उसके अंदर जो magma रहता है जो निकलता है बाहर वो इसी layer के अंदर maximum पाया जाता है ठीक है और इसकी जो density है मतलब इस layer की है ना density जो घरत तो है वो क्या है आपकी जो crust की layer crust की layer उससे क्या है high है as to compare to crust की layer से जो आपकी एस्थिनोस्फेर की layer का जो density है वो क्या है ठीक है जिसकी वज़े से क्या होता है आपका वॉलकरिक इरेक्शन होता है इस layer की वज़े से ठीक है चलिए फिर हम बात करते हैं अपनी next layer के बारे में I hope so यह दोनों point आपको clear हो गया होंगे crust और एस्थिनोस्फेर फिर हम बात करते हैं मेंटल के बारे में ठीक है तो मेंटल जो है आपका यह आपका जो है लगबगत हमारा कितना बात कर रहे थे हम यहां पर 35-100 है तो हम यहां से मोटा मोटा में यह कह सकते हैं कि 35 कुछ एरियास पर 35 किलोमेटर से लेकर 2900 किलोमेटर तब की जो रेंज है डेफ्थ है वह पूरी किसकी है मेंटल की है यह कितनी है 35 से लेकर कुछ इसके पर वरियेशन रहे जो समय तरका डी विलाका है जहाप पानी गहरा है यह ना उस जागे से गया है 35 किलोमेटर साथ होगा है ना ठीक इस तरीके से वरियेशन रहता है 35-2900 किलोमेटर का आपका यह जो है इसकी डेफ्थ रहती और इसकी जो डेंसिटी है वह क्या है कम से लेकर 3.7 है एस कंपेर्ट तू आपका यह था यह तस दीटा अन्सिटी नियास के इतना परसइंटेश कम रहता है उससे इसले इसकमपरिटिव में ठीक है अब देखेब इसमें जो अपका लियर है यह मेंटल वाला मेंटल लेयर में आपका क्या है सौलिड रॉक्स है ठीक है solid rocks के साथ some areas में magma भी पाया जाता है magma जो अपका volcanic eruption के लिए या वालकना जो फटता है उसके लिए ठीक है ज़रूरी है या चाहिए उसके लिए जो एस्थेनो स्फेर की layer में काफी मातर में पाई जाता है तो यह जो ऊपर की layer मेंटल की जो उपर का section है इस section में magma का कुछ जो पर देखने को मिलता है ठीक है और solid rocks का बना हुआ है अब यह जो section है आपका ठीक है इसका जो अगर जो हम कल्यूम के टब में बात करें तो यह अर्थ सरफेस का 83% वाल्यूम ठीक है बाई वाल्यूम है लुवाल्यूम आपका जो मेंटल है वो कंटेन करता है ठीक है जहलिए फिर अम देखिए हम से किसी सी बात कर ली अर्थ क्रस्ट की बात कर ली एस्टिस्वेर के बात कर लिए और फिर प्रुने mental के बारे में बात कर लें अब हम बात करते हैं हमारी जो last layer है core के बारे में यह section है पुरा core का 2900 km से लेके 6400 km तक का जो पूरी radius है यह क्या चैलाती है अपकी core क्या चैलाती है ठीक है और इसको divide किया गया है दो parts में देखें एक 2900 ते 5100 तक की जो रेंज है वो क्या लिक्विड है ठीक है लिक्विड फॉर्म में है इसमें सॉलिड रॉक्स वगरा नहीं ना मात्र के बराबार प्रेजन्ट है और इनर कोर है बिल्कुल एंड वाली कोर जो रेडियस तक जाती है वो क्या आपकी सॉलिड है लुट जो है यह जो है आपका वालियूम के बात करें तो 16 परशेंट आपका वालियूम करता है आपका जो कोर का एलाका है कोर का जो section है वापको पाई वॉल्यूम 16% करता है क्लिए इसमें जो है बेसेकली क्या अब अवैलेबल है निकल निकल और आयरन जो है इस कोर वाले section में क्या है बहुत जादा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है ठीक है और इसमें कि तरफ से दभावा राया है है ना चालों कर दबाव तो वीच में जो चीज होती है जैसे आप कहीं बैठे ओना आप सपोस्कर वे बेठे ओ बीच में हो इधर से दो लोग बैठे और बैंच अचोटी जो बैठें के तो आप क्या जो और तो पिचक जाओ गया ना तो तरीके स इनर कोर है ना या आउटर कोर या कोर की बात हमने कर ले तो हमने क्या देख लिया है यहाँ पर चारू सेक्षिंस के बारे में हमने इस क्लास में इस वाले पार्ट में देख लिया फिर अब हम बागे बात करेंगे फिर अपम बात करते हैं rocks and minerals के बारे में देखेंगे रहरा thूड़ा सा किसके बारे में rocks and minerals के बारे में हम थोड़ा सा देखेंगे तो देखें, rocks क्या होती है, rocks जो है आपकी वो natural mass है, किसका? minerals का, rocks जो है हम rock की बात कर रहे हैं भी आपे इसमें कैलियम मैगनीशियम आइरम इसे बहुत सारी जीजे मिलती है देर मन जाएं तो क्या ख calendar आपका रॉक क्यलाता है ची ऑंट कि ये क्या रॉक तो हाट की हो सकती है न सफिके है थो लाग हो सकती है साइस में कुछ बड़ी हो सकती हो सकती है कुछ कलर में एसकतैka कोछ तोड़ा सा तक्चर अलग सकता तब ने मी सबसे पहले है आपकी इगनियस रॉक ठीक है फिर दूसरी आती है आपकी सेडिमेंटरी रॉक के थाफ मार्फिक है तो ये तीन टैप की रॉक है हुमें इस क्लास में देखनी हैं क्या कीसे कैसे होती है थो चलिए देखते हैं के बारे में सबसे पहले रॉक थी हमारी जो वो थी आखेडी में देख रहे हैं सकति इए इगें एक लाघ नी के बारे में डेकर हैं जमीन अ किसे में होट है जब ठंडा हो जाएगा जम जाएगा है ना जम कर वो क्या एक चटान का रूप ले लेगा ठीक है तो उस तरीकर की जो रॉक्स बनती है उन्हें कहते हैं आपकी इगनियस रॉक फिर मैं करते हैं दूसरी टैप की वह थी हमारी सेडिमेंटरी रॉक मेंट्री रॉक्स एंना तो यहांके डस पार्टिक्ल से हैं सेंट आपको यहां से उड़ते हुआ है यह पानी के थुरू या हवा के थुरू यह डिफिर्ट मोट से तो एक पॉइंट पर आके जमा हुआ है और आफ्टर लॉंग पीरिएट यह क्या है एक चट्टान का रूप इसने ले लिया ठीक है तो एक डिपोजिशन से हो गया यह यह जो एक्ष जम्हा हुए compound हो रुठ और फिर उन्हें आने एक रॉक का दियर्बान किया तो देखे इस वाला जो ये जो आपका रुब रॉक मिलेगा सेडीमेंस डिरॉक है कि को मिंटर से भरा हुआ हुआ है तो इसा नहीं कि मिन्रल्स से भरपूर होता है अब आप एसा नहीं कि मिन्रल्स से भरपूर है तो आप रॉक को खा सकते हैं तो इसको एक्सरेक्ट करना पड़ाएगा ठीक चले फिर हम बात करते हैं अपना य कि मैटा मोर्फिक हैं ए रॉक कि मैटा essaелिए मैटा को हम देने थैसे देख लेदे मैटा का मतलब होता है चेंज और मॉर्फिक mez Simple tafork ओब जानते है ना तो क्या मेंग हो गया है चेंज इन लगा दो आप यहां पर तो क्या होगा है चेंज इन फॉर्म कोई भी रॉक है यह पहले से एक्जिस्ट करती है उसकी अगर जो शकल बदल जाए ना जीसे आपका वाटर है अमाली जी यह आपका ग्लास था ग्लास में वाटर रखा है तो यह शेप है उसकी है ना ठ है आइस है आइस में टोंके बन गया वाटर बन गई और यह यह पुल रखेंगी फॉर्म करती है वह क्या क्या लाती है कि मैंतमोर्फिक रॉक ठीक है तो चले इसमें हम देखते हैं इसमें एक चीज़ा करे सकते हैं कि आप जो एक्दिस्टिंग rock है existing rocks जो है वो जब change कर रही है transform कर रही है क्या कर रही है transform कर रही है अपने आपको transformation हो रहा है उनके अंदर तो आपके बनाती है metamorphic rock ठीक है और यह changes जो है physical और chemical दोनों तरीके से कैसे हो सकते है physical and chemical दोनों तरीके के changes देखे जा सकते हैं ठीक है अब physical में क्या हो गया जैसे physical में आपका इसे physical और chemical changes में जैसे heat and pressure हीट आई heat लगी रॉक को बहुत जादा गरम हो गए फिर उससे उनकी form change हो गई यह बहुत ज्यादा दबाव मिला उने प्रेशर मिला ठीक है तो प्रेशर की वह जैसे क्या है उनका form जो है वह एक तरीके से change होता चला गया ठीक है तो जैसे इस तरीके से जो rocks मिलती हैं उनके जो पत्थर होते हैं उनका हम कहां ठीक है तो आपको clear हो गया होगा I think यह तीनों टाइप की rocks के बारे में ठीक है फिर हम एक चीज़ और देख लेते हैं यहाँ पर काफ़ इंपॉर्टेंट है यहा पर क्रिस्टेलाइज़ेशन हुआ उसका क्रिस्टेल इसलमाइशन हुआ ठीक क्रिस्टल बनने के बाद फिर वह क्या बनगया सो इंपॉर्इछ और ःजों रॉक बन गया ठीक है अब एंग्रेश को था आपका वह क्या हुआ उसमें चेंज वह वेजरिंग हुई येर वाटर ठिक है इरोजन हो वा टिक न किसे बन गई है आपका sediments बन गए है sediments ठीक डिरेक्टली आपको क्या है sedimentary rock नहीं बना है sediments बने बड़े बड़े टीले से बन गए फिर उन टीलों पर और ज़्यादा जमाव होता चला गया है इनको क्या हुआ है इनके साथ compaction हुई दबाव पड़ा इनके साथ compaction हुआ और consmary और cementing कुई timing cementing cementing मतलब थोस होते गए दबते गए दबते गए जैसे आप मिटी लो मिटी उसको क्या दबते जो क्या थोटी हो जाती थोड़ी सी तो उस तरीके से ये compacting हुई सिमेंटिंंग होई उसके बाद यह क्या बन गई आपकी सेडिमें ट्री रॉक की फॉर्म बन गई आप जब इसमें प्रिश्र लगा अधोचीश अप्रशइर प्र मालाई हुआ यहाँ पर जो यह क्या मैंत कि क्नवर्ट हो कि अब देखिए जब फिर हम बात कर देए जब मेटामोर्फिक रॉक है ये जब करम हो गई मेंट हो गई टेम्प्रेचर की वजए से बहुत ज्यादा तो क्या हुआ ये मेल्टिंग जब हो भी इसकी अगर जो हुई तो ये वापस से क्या बन गया मैगमा बन गया देखे एक साइकल बन गई गूम रहे है चेंज़ेश होते रहें यह अशा नहीं कि दो दिन में चेंज हो जाएंगे है दो साल में इसके लिए बहुत समय लगता है कई सौ साल के वाल हजारों साल का समय इसमें लगता है ठीकिए यह तो रॉंड सरकल हो गई इसमें मैगमा बन जाएगी उसको आगे जाने की जुरूद है नहीं यहां से मेल्टिंग चालू हो गई तो वापस हो जैसे जो सॉलिड हुआ सा आपका मैगमा निकल के क्रिस्टलाइन फॉर्म होकर वापस से पिखल गया फिर वो क्या बन गया आपका वापस से मैगमा बन गया ठी सेडिमेंटरी रॉक नहीं बनेगा है फिर अब देखें सेडिमेंटरी रॉक है जो उसमें वापस से वैदरिंग वगारा चालू हो गई है ना वैदरिंग एर वगरा से जो टूट टूटके जान लगए दूसरी जगह डिपाजिट हो लगए जैसे एक रॉक है यहां से रॉ के मेटमर्फिक रॉक से जो बने आपकी वहां से भी क्या आपका वैदरिंग हो सकती है उसे भी वैदरिंग हुई आपका शोटव चोटवटे पार्टिकल्स आपकी दिस्रिब्यूट होने लग गए और फिर सेडिमेंट बने फिर वह आपके सेंडिमेंटरी रॉक बने तो सब्सक्राइब करते हैं तो यह था आपका रॉक साइकल तो इस तरीके से रॉक क्या है अपनी जो चेंजिस हैं करती रहते हैं अपनी फिजिकल स्टेट ने हुन पर यह सारी चीजे ऻीजैं अप्लाइड रहते हैं चैंफ्य हम बात करते हैं मिनिरल्स के निद्ध की मिन is मिनेरास वाल्स का बने वूई है ठीक है कि एक है मिनेरास के पास जो है उनकी हुपी फीजीकल कि एक ही एंड प्रॉपर्टीज झीकल इनशिंट कंपोपड़िशनों जो है रहती है जि खकी ने आप है कोल है natural gas है है न यह आपका petroleum है petroleum है तो यह फो मिन्राल्स है हूं चाल्शियम है मैंगनीशियम है यह इस सब छीजह यह तो मिलते हैं इस निक हैं करते हैं इदेस्ट्रीज में मैडिसिन में मैडिसिन्स में और फर्टिलाइजर में ठीक है तो यह सब चीज़े थी आपके इस चैप्टर में जो इंसाइड आवर अर्थ का है नमबर टू तो इस चैप्टर में हमने क्या गया देखा हमने रॉक्स की आपके जो लेयर्स है लेयर ऑफ अर्थ के बारे में हमने बात करी कि कितनी लेयर्स रहती है फिर रॉक्स की फॉर्मिशन की बात हमने की यह रॉक्स कितने कितने प्रकार के देखने को मिलते है और कैसे कैसे बनते हैं ठीक है और उसके रॉक्स साइकल के बारे में फिर हमने इसमें देखा है न तो I hope so आपको सारी चीजें इस particular chapter की clear हो गए होगी तो अगर जो आपको वीडियो अच्छा लगा है तो like and subscribe जरूर कर दें है न तो मिलते हैं फिर अग्डी class में thank you for watching